hello दोस्तों, welcome back to the channel. दोस्तों मेरा नाम है हर्ष और आज हम बात करने वाले हैं जो ट्राइबर में एयरबैग्स दिए गए हैं, SRP airbags दिए गए हैं इसमें। एंड ये मोस्ट कॉमनली कार्स में होता नहीं है जो भी इंडिया में अवेलेबल है। ये सिर्फ रेनो की ही कुछ गाड़ियों में आपने आपको देखने को मिलेगा SRP airbags. तो इनके बारे में बात करेंगे एंड जो हमारे नॉर्मल होते हैं जो सभी गाड़ियों में आते हैं SRS airbags, उनके बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जो हमारी नॉर्मल गाड़ियों में एयरबैग्स आते हैं, SRS airbags उन्हें कहा जाता है, जिसका मतलब होता है सप्लीमेंट रिस्ट्रेंट सिस्टम। इसका SRS का ये फुल फॉर्म होता है। एंड ये SRS airbags most commonly गाड़ियों में यही लगता है, टोयोटा की, टाटा की, मारुति की, सब में आपको यही देखने को मिलेगा। एंड ये बहुत अच्छा परफॉर्म भी करता है, लेकिन रेनो में आपको वो देखने को नहीं मिलेगा। रेनो की कार्स में आपको SRP airbags देखने को ही मिलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं एंड यहाँ पर भी ये दोनों SRP ही एयरबैग हैं। आपको अगर मैं अच्छे से दिखा पाऊँ तो SRP airbag वो को पैसेंजर साइड भी देखने को मिलेगा एंड ये ड्राइवर साइड वाला भी SRP airbag ही है। तो अभी SRP airbag, अभी इसका मतलब है सिस्टम रिस्ट्रेंट एंड प्रोटेक्शन। ये जो SRP airbag का सिस्टम है ये थोड़ा सा एडवांस्ड है, इसमें कुछ स्पेशल एडवांस फीचर्स हैं, कुछ एडवांस सेंसर इसमें लगाए गए हैं जो SRS के कंपैरिजन में थोड़ा सा अप मार्केट या कह लीजिए थोड़ा सा अपग्रेडेड है ये। SRP airbags में ये खुद सिस्टम डिटेक्ट करता है कि पैसेंजर की वेट कितनी है जो गाड़ी में बैठा हुआ है, एंड उसी के अकॉर्डिंग गाड़ी डिसाइड करती है कि एयरबैग कैसे डिप्लॉय होगा। मान लीजिए अगर पैसेंजर सीट बेल्ट नहीं लगाया है तो उस सिनेरियो में जो कि जिस तरीके से एयरबैग को डिप्लॉय होना है वो पहले से ही सिस्टम डिटरमाइन करेगा एंड then वो डिप्लॉय होगा। SRS में क्या होता है, वो एकदम से डिप्लॉय हो जाता है एयरबैग एंड वो सीट बेल्ट्स के साथ बढ़िया वर्क करता है। अगर आप सीट बेल्ट लगा के अगर वो SRS airbags open होते हैं तो बहुत बढ़िया तरीके से परफॉर्म करता है हमारा SRS airbag. And वहीं पर ये SRP airbag थोड़ा सा उससे एडवांस्ड है। एंड तो ये रेनो का, रेनो कहता है ये एकदम यूनिक है मार्केट में, अभी तक किसी भी गाड़ी के पास ऐसा सिस्टम नहीं है, सिर्फ रेनो की गाड़ियों में आता है ये। तो Renault Triber भी तो रेनो की ही है, तो Triber में भी आपको यही फीचर देखने को मिल जाएगा, जो कि अच्छी बात है। थोड़ा सा आपको एडवांस लेवल की सेफ्टी मिलेगी। लेकिन ये मैं नहीं, किसी भी तरीके से मेरा ये कहने का मतलब नहीं है कि एस आर पी सबसे बेस्ट है एस आर एस से भी। सबके अपने अपने फीचर्स हैं, सबकी अपनी अपनी प्रेफरेंस है। वो एयरबैग्स भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्म करते हैं एस आर एस वाले एयरबैग्स भी। अगर इतने अच्छे नहीं होते तो थोड़ी गाड़ियों में, सब गाड़ियों में थोड़ी अप्लाई होते वो। बट रेनो का अपना ये पेटेंटेड है एस आर पी एयरबैग्स, तो बढ़िया है। रेनो की ही नहीं, जो जितने भी फ्रेंच मेड कार्स हैं उनमें मैंने कहीं पे आर्टिकल में पढ़ा था, जो फ्रेंच मेड कार्स हैं उनमें ये यूज़ होता है। अब पता नहीं कौन सी कंपनी कौन सी ब्रांड में यूज़ होता है, लेकिन रेनो के पोर्टल पे उन्होंने क्लियरली मेंशन किया है कि ये यूनिक है मार्केट में। तो शायद हो सकता है रेनो के पास ही हो इसका राइट्स एस आर पी एयरबैग्स के। बट एस आर पी एयरबैग मुझे भी अच्छे ही लग रहे हैं ये, क्योंकि मैंने जब देखा था पहली बार ट्राइबर में एस आर पी एयरबैग्स, तो मैं ये सोच रहा था कि थोड़ा ये लगता है इससे जो एस आर एस एयरबैग्स हैं उनसे थोड़ा हल्का नीचे का लेवल का है ये, क्योंकि ये इकोनॉमिकल गाड़ी है ये बहुत। तो मुझे लगा शायद एस आर पी एयरबैग है तो थोड़ा सा इसमें कॉस्ट कटिंग करके कुछ सिस्टम्स के इसमें निकाल दिए गए होंगे। लेकिन जब मुझे पता चला कि ये थोड़ा सा और एडवांस ही है एस आर एस वाली एयरबैग से, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा ये देख करके एंड uh, काफ़ी खुशी भी हुई। <laughs> तो फिर मैंने ज़्यादातर इसका इंटरनेट पे रिसर्च किया एंड आर्टिकल वार्टिकल पढ़े, तो फिर मुझे पता चला। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे अगर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड कोई भी सुझाव या सजेशंस आप मुझे देना चाहते हो वो नीचे कमेंट्स में दे सकते हैं। दोस्तों वीडियो यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।